मस्कार दोस्तो राजिस्तान में नए जिल्ले बनने के बाद में आप सभी के बहुत ज़्यादा कोमेंट आ रहे थी कि नए जिल्ले का राजिस्तान का जो मेप है वो बनाए तो आप सभी के लिए लेकर आचुके 50 जिल्लों का राजिस्तान का मेप किसके किसके साथ सीमा लगे ठीकि यसल मेर का विकानेयर का हिस्सा लेकर फलोधी जा भी सकता है नई भी जा सकता है ठीकि आपकी राय आप कॉमेंट बोक्स में दे सकते च poseswarmें वाय टी जूर्वी जोदपूर फलोधी हो गया गंगापूर सिटी दोस्ता सवय मादपूर बारा कोटा जहलावाड चितोडगड का आदाइस सहे रहा आदाइस सहे रहा बूंदी सहापुरा भीलवाडा केकडी टोंक अजमेर दक्सिन जेपूर उत्री जेपूर दूदू आपका ब्यावर नया जिला राससमंत पाली पर पासवड यह आपके पचास जिल्य कंप्लीट हो गए ठीक है इसमें जो डोट आपको दिख रहे हैं वह नए जिल्य अब आगे कौन-कौन से बन सकते हैं उसमें डोट दिया हुआ जैसी कि यहां पर सुजला और यहां पर नोखा बन सकता है उसके बाद नागोर से मेरता और बन सकता है यहां से बीनमाल के बनने के चांसे से जालो और साचोर से यहां चितोडगर से राउत बाटा यहां से माल पूरा और बहुत सारे कोटा उत्तर दक्सिन बढ़ सकता है यहां से छाबड़ा बन सकता है बारा और जालावार के बीच में से तो बहुत सारे जिल्य है जो नहीं बन सकते हैं नोहर है उपर कुछे के नाम मुझे भी याद नहीं ठीक है तो यह पॉसिबिलेटी हो सकती है नेक्स अगर जिले बने तो इसके लाब बात करें सबसे बड़ा जिल्ला और सबसे छोटा तो सबसे बड़ा में कोई चेंज नहीं रहेगा आपका जैसल म ही बड़ा है आपका दोसा और दोसा में से अगर गंगापूर सिटी में से एक दो तेसीले दोसा की अगर चली जाए तो दोसा फिर से छोटा हो जाएगा या फिर नव निर में जो जिल्ले है उनमें से केकडी है आपका ब्यावर है और आपका इसमें से एक दुद्दू है ठीके तो इन 5 में से कोई भी एक जिला सबसे छोटा अब बन सकता है ठीके तो ये था complete राजिस्तान का मेप आप एक बार देख लीजी इस तरीके का अब आपका मेप आने वाला है उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया है और आपको नेक्स्ट वीडियो किसके उपर चाहिए वो भी कोमेंट कीजिए और जाते-जाते चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें